Hello everyone, welcome to Study Smart Studio. आज हम एनिशिएंट हिस्ट्री में कुषाण वंश के बारे में पढ़ेंगे। तो चलते हैं सेशन की ओर। कुषाण वंश का उदय। भारत पर आक्रमण करने वाले विदेशी आक्रमणकारियों का क्रम इस प्रकार है। सबसे पहले हिंदू यूनानी भारत पर आक्रमण करते हैं, उसके बाद शक, पहलव और लास्ट में कुषाण भारत पर आक्रमण करते हैं। कुषाण मुख्यतः कहाँ के थे? कुषाण चीन के थे। कुषाण का प्रारंभिक इतिहास चीनी ग्रंथ के आधार पर लिखा गया था और कुषाणों को चीन की यूची जाति की एक शाखा माना गया है। कुषाणों को चीन की यूची जाति का माना गया है और इनका निवास स्थान चीन के कांसू प्रदेश में था। यूची जाति के लोगों पर हिगनू जाति ने आक्रमण कर दिया। इसके बाद यूची जाति के लोग पश्चिम की ओर गए थे। यूची जाति मुख्यतः चीन के कांसू प्रदेश में निवास करती थी। इस जाति पर हिगनू जाति के लोगों ने आक्रमण कर दिया। हिगनू जाति एक खूंखार जाति थी। इस आक्रमण के कारण यूची जाति के लोग पश्चिम की ओर प्रस्थान करते हैं और यह अलग-अलग दिशाओं में पांच शाखाओं में विभाजित हो जाते हैं, जिसमें से एक शाखा बैक्टीरिया क्षेत्र में बस गई थी। सौ ईसा पूर्व के आसपास यूची जाति पांच शाखाओं में विभाजित हो गई थी। हिगनू जाति के आक्रमण के कारण यूची जाति पांच शाखाओं में विभाजित हो गई थी, जिसमें से एक शाखा बैक्टीरिया क्षेत्र में बस गई थी। बैक्टीरिया क्षेत्र वाली शाखा आगे चलकर दो भागों में विभाजित हो जाती है। बैक्टीरिया क्षेत्र में जो यूची जाति के लोग रहते थे वह लोग कुछ लोग तिब्बत चले गए और कुछ लोग भारत चले गए। तिब्बत की ओर जाने वाली यूचियों को लघु यूची कहा जाता है और भारत की ओर आने वाली यूची को महान यूची कहा जाता है। कुषाण महान यूची से संबंधित था। यूची जाति के कुजुल कटफिसेस ने पंद्रह ईस्वी में काबुल, कंधार, पेशावर व सिंध से यवन व शक राजाओं को पराजित करके कुषाण वंश की नींव डाली थी। यूची जाति में कुजुल कदफिसेस ने पंद्रह ईस्वी में काबुल, कंधार, पेशावर व सिंध क्षेत्र को जीत लिया था और कुषाण वंश की नींव डाली थी। यूची जाति मुख्यतः चीन के कांसू प्रदेश की थी। इस जाति पर हिगनू जाति के लोगों ने आक्रमण किया था। इस कारण यह अलग-अलग दिशाओं में पांच भाग में बट गई थी, जिसमें से एक शाखा बैक्टीरिया क्षेत्र में बस गई। बैक्टीरिया क्षेत्र वाली यूची कुछ तिब्बत की ओर चले गए और कुछ भारत की ओर आ गए। तिब्बत की ओर जाने वाली यूची को लघु यूची कहा जाता है और भारत की ओर आने वाली यूचियों को महान या वशिष्ठ यूची कहा जाता है। महान यूची से ही कनिष्क संबंधित था।
इसमें एक प्रसिद्ध व्यक्ति हुआ कुजुल कदफिसेस। इसने पंद्रहवा, पंद्रह पंद्रह ईस्वी में काबुल, कंधार, पेशावर व सिंध को जीत लिया था। इसके बाद कुजुल कदफिसेस ने इस पर अधिकार करके कुषाण वंश की नींव डाली थी। यह है कुषाण वंश के शासक। कुषाण वंश का संस्थापक कुजुल कदफिसेस था। फिर उसके बाद बिम कदफिसेस कनिष्क शासक बनते हैं और इस वंश का अंतिम शासक वासुदेव द्वितीय था। इन सभी के बारे में एक एक करके नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। कुजुल कदफिसेस, इसका शासनकाल 15 से 60 ईस्वी के मध्य में था और यह उसका क्षेत्र है। यह कुषाण वंश का संस्थापक था और इसने काबुल, कंधार, पेशावर पर अधिकार कर लिया था। कुजुल कदफिसेस ने तांबे के सिक्के जारी किए थे, जिसकी एक तरफ ईरानी शासक हर्मियस का चित्र था और दूसरी तरफ इसका स्वयं का चित्र था। कुजुल कदफिसेस ने तांबे के सिक्के जारी किए, जिसके एक तरफ ईरानी शासक का चित्र था और दूसरी तरफ स्वयं का चित्र था। इसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। कुजुल कदफिसेस ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। इसके बाद बिम कदफिसेस शासक बनता है। इसका शासनकाल 60 से 78 ईस्वी के मध्य में था। यह कुषाण वंश का वास्तविक संस्थापक था। इसने अपने क्षेत्र को बहुत बड़ा लिया था। यह है मैप में उसका क्षेत्र जो आप देख सकते हैं, और यह कुजुल कदफिसेस का पुत्र था। बिम कदफिसेस को कुषाण वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, यह भी आपको याद रखना है। बिम कदफिसेस ने सोने व तांबे के सिक्के जारी किए थे, जो यूनानी व खरोष्ठी लिपि में थे और इसमें शिव, बैल और त्रिशूल की आकृति निर्मित थी। बिम कदफिसेस ने महाराजा राजाधिराज महेश्वर व सर्वलोकेश्वर की उपाधि धारण की थी। बिम कदफिसेस ने महाराजा राजाधिराज महेश्वर व सर्वलोकेश्वर की उपाधि धारण की थी और इसने अपने राज्य का विस्तार तक्षशिला, पंजाब, मथुरा और कश्मीर तक किया। बिम कदफिसेस ने तक्षशिला, पंजाब, कश्मीर व मथुरा पर आक्रमण करके उस पर अधिकार कर लिया और अपने राज्य का विस्तार किया। इसके बाद सम्राट कनिष्क शासक बनते हैं। सम्राट कनिष्क का शासनकाल 78 से 102 ईस्वी के मध्य में था। कनिष्क 78 ईस्वी में गद्दी पर बैठा था और गद्दी पर बैठने के समय शक संवत की शुरुआत की थी, जिसे वर्तमान में भारत सरकार उपयोग में लाती है।
इस, इसके लेखों में इसे देवपुत्र, राजाओं का राजा और सम्राटों का सम्राट कहा गया है। कनिष्क के लेखों में इसे देवपुत्र, राजाओं का राजा और सम्राटों का सम्राट कहा गया है और कनिष्क बिम कटिफिसस का पुत्र था। सम्राट कनिष्क को द्वितीय अशोक भी कहा जाता था, क्योंकि सम्राट अशोक के बाद कनिष्क ही भारत में एकमात्र ऐसे राजा हुए हैं जिनका साम्राज्य सबसे बड़ा था। सम्राट कनिष्क अठहत्तर ईस्वी में गद्दी पर बैठे थे और गद्दी पर बैठने के समय शक संवत की शुरुआत की थी। इनके लेखों में इन्हें देवपुत्र और राजाओं का राजा कहा गया था और सम्राट कनिष्क को द्वितीय अशोक की संज्ञा दी जाती है। इन्होंने पाटलिपुत्र पर आक्रमण किया और वहां से बौद्ध भिक्षा पात्र और एक दार्शनिक अश्वघोष की प्राप्ति की थी। जब कनिष्क ने पाटलिपुत्र पर आक्रमण किया तो वहां उन्हें एक बौद्ध भिक्षा पात्र और एक दार्शनिक अश्वघोष की प्राप्ति हुई। कनिष्क का चीन के हांग वंशी राजा के साथ युद्ध भी हुआ था। इस युद्ध में पहले कनिष्क हार जाता है, लेकिन बाद में कनिष्क जीत जाता है। हांग वंशीय राजा के सेनापति पेन चाओ को कनिष्क ने बाद में पराजित किया था। कनिष्क ने क्षत्रप और महाक्षत्रप अधिकारियों की नियुक्ति भी की थी। खरपलन को मथुरा का महाक्षत्रप बनाया था, जबकि बनस्पर को मगध का क्षत्रप, धनदेव को कौशाम्बी का क्षत्रप और सत्यमित्र को अयोध्या का क्षत्रप नियुक्त किया था। कनिष्क और शक राजाओं ने अपने क्षेत्र में क्षत्रप और महाक्षत्रप अधिकारियों की नियुक्ति की थी। कनिष्क ने खरपलन को मथुरा का महाक्षत्रप, वनस्पर को मगध का क्षत्रप, धनदेव को कौशाम्बी का क्षत्रप और सत्यमित्र को अयोध्या का क्षत्रप नियुक्त किया था। कनिष्क ने अपनी प्रथम राजधानी पुरुषपुर या पेशावर को बनाई थी और यह आधुनिक पाकिस्तान में स्थित है और द्वितीय राजधानी मथुरा में बनाई थी। मथुरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। कनिष्क की प्रथम राजधानी पुरुषपुर थी और द्वितीय राजधानी मथुरा थी। कनिष्क मुख्यतः पुरुषपुर या पेशावर से शासन करता था। इसी के काल में चौथम बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ। चौथम चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था। इस संगीति की अध्यक्षता वसुमित्र और उपाध्यक्ष अश्वघोष थे। चतुर्थ बौद्ध संगीति के अध्यक्ष कौन थे? वसुमित्र, जबकि उपाध्यक्ष अश्वघोष थे। इस संगीति में बौद्ध धर्म हीनयान व महायान में विभाजित हो जाता है।
इसी संगीति में सुप्तपिटक, विनय पिटक व अभिधम्म पिटक पर टीका की रचना की गई है। सुप्तपिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक को त्रिपिटक भी कहा जाता है। इन तीनों ग्रंथों को मिलाकर क्या कहा जाता है? त्रि, त्रिपिटक। त्रिपिटक पर टीकाओं की रचना चतुर्थ बौद्ध संगीति में हुई थी। इस संगीति में वसुमित्र ने महाभिवास सूत्र की रचना की। महाविभास सूत्र को बौद्ध धर्म का विश्वकोश या महाकोश कहा जाता है। यह सभी फैक्ट आपको चतुर्थ बौद्ध संगीति के बारे में याद रखना है। कनिष्क बौद्ध धर्म की महायान शाखा का अनुयायी था। कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था? महायान शाखा का। कश्मीर में कनिष्क ने कनिष्कपुर व तक्षशिला में सिरकप नगर बसाया था। कनिष्क ने कश्मीर में कनिष्कपुर व तक्षशिला में सिरकप नगर बसाया था और इसने अपनी राजधानी पेशावर में तेरह मंजिला स्तूप का निर्माण भी करवाया था। इसके दरबार में अनेक विद्वान रहते थे, जिनमें से कुछ प्रमुख हैं वसुमित्र, पार्श्व, महाचेत, संगरक्ष और नागार्जुन। वसुमित्र ने महाविभास सूत्र की रचना की थी। वसुमित्र ने किसकी रचना की थी? महाविभास सूत्र की, और इसे बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहा जाता है। महाविभास सूत्र को बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहा जाता है। कनिष्क के दरबारी विद्वान चरक भी थे। चरक ने चरक संहिता की रचना की थी। चरक संहिता एक आयुर्वेदिक ग्रंथ है और चरक कनिष्क के राजवैद्य थे। अश्वघोष ने बुद्ध चरित्र की रचना की थी। बुद्ध चरित्र को बौद्धों का रामायण कहा जाता है। बुद्ध चरित्र को बौद्धों का रामायण कहा जाता है और अश्वघोष कनिष्क के राजकवि थे। नागार्जुन ने माध्यमिक सूत्र की रचना की। माध्यमिक सूत्र में सापेक्षता का सिद्धांत बताया गया है। नागार्जुन ने माध्यमिक सूत्र की रचना की थी जो कनिष्क के दरबार में रहते थे। इसी माध्यमिक सूत्र में सापेक्षता का सिद्धांत बताया गया है और नागार्जुन को भारत का आइंस्टाइन भी कहा जाता है। यह भी आपको याद रखना है। सम्राट कनिष्क की राजकीय भाषा संस्कृत थी। यह जो ग्रंथ लिखे गए हैं ज्यादातर संस्कृत में लिखे गए हैं। सम्राट कनिष्क की राजकीय भाषा क्या थी? संस्कृत। कनिष्क के काल में मथुरा व गंधार कला शैली का विकास हुआ। उस समय गंधार के लिए तक्षशिला प्रसिद्ध था। कनिष्क के समय गंधार कला के लिए कौन स्थान प्रसिद्ध था? तक्षशिला नामक स्थान।
कनिष्क ने चीन से यूरोप तक के सिल्क मार्ग पर नियंत्रण कर लिया था। कनिष्क ने चीन से यूरोप तक के सिल्क मार्ग पर नियंत्रण कर लिया था। कनिष्क कुषाण वंश का सबसे महान शासक था और इसकी मृत्यु 102 ईस्वी में हो गई थी। अठहत्तर ईस्वी में गद्दी पर बैठा और गद्दी पर बैठने के समय शक संवत की शुरुआत की और सम्राट कनिष्क की मृत्यु 102 ईस्वी में हो गई थी। यह है कनिष्क का साम्राज्य। यहाँ से मथुरा से लेकर यूरोप तक फैला हुआ। इसके अंदर बैक्टीरिया क्षेत्र, चीन का कुछ भाग, अफगानिस्तान का भाग, पाकिस्तान का भाग इसके अंदर में था। इसकी एक राजधानी मथुरा थी, जबकि दूसरी राजधानी पेशावर थी। जब उत्तर भारत में कुषाण वंश चल रहा था तो दक्षिण भारत में उस समय सातवाहन वंश का उदय हुआ। कुषाण वंश के समकालीन कौन सा वंश है? सातवाहन वंश। यह भी आपको याद रखना है। कनिष्क के बाद के शासक, कनिष्क के बाद वशिष्ठ शासक बनता है। वशिष्ठ के बाद हुविष्क, कनिष्क द्वितीय, वासुदेव और कनिष्क तृतीय शासक बनता है। और कुषाण वंश का अंतिम शासक वासुदेव द्वितीय था। कुषाण वंश का अंतिम शासक कौन था? वासुदेव द्वितीय। इन राजाओं का इतिहास उतना खास नहीं है, इसलिए आपको इनका इतिहास नहीं पढ़ना है। कुछ कुषाण वंश से महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उनको देख लेते हैं। कुषाण शासकों को देवपुत्र कहा जाता था। कुषाण शासक अपने आप को देवपुत्र कहते थे और यह उपाधि उन्होंने चीनियों से प्राप्त की थी। कुषाण शासकों ने सर्वाधिक तांबे के सिक्के जारी किए थे। सर्वाधिक तांबे के सिक्के किसने जारी किए थे? कुषाण शासकों ने। और कुषाण काल में ही सबसे शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए गए थे। सबसे शुद्ध सोने के सिक्के कुषाण काल में जारी किए गए थे और इनकी उत्कृष्टता गुप्त काल के सिक्कों से भी अधिक थी। इसी काल में गंधार व मथुरा कला शैली का विकास हुआ था। कुषाण काल में गंधार व मथुरा कला शैली का विकास हुआ था और द्वैत प्रशासन की शुरुआत कुषाणों ने ही की थी। यह सभी फैक्ट आपको कुषाण काल के बारे में याद रखना है। Thanks for watching. यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।